जम्मोकस्मीर में आतंग क्योंने एक बर फिर कायर नामा आतंग की वारदात को अंजाम दिया जिसमें भारते सैना के पांजवान शहीद हो गए काटवा में इस आतंग की हमले में पांजवानों के गहल होने की सूचना प्राप्त हुई है जिनने बहतर इलाज के लिए पंजाब के पठान कोट में सैनिक अस्पिताल में भरती कराया गया फिलाल सैना पूरी छेतर में शर्च ओपरेशन चला रही है दरसल सौंबार को साम को आतंग वाजियों ने सैना के वाहन पर हमला कर दिया इस दोरान आतंग वाजियों ने सैना की गाड़ी पर गरनेट फेंका और अंधा दुन फैरिंग की सुरुआत में छे जवान गहल हो गए जिसमें दू की हालत गंबीर बताई गई इसके बाद चार जवानों की शेदत की खबर सामनी आई कुस देर बाद एक और जवान शहीद हो गया हमले में शहीद होने वाले जवानों की संक्या अब पांच है अटेक के बाद पांच जवानों को पहले काठोवा के हेल्थ सेंटर भरती कराया गया लेकिन देराद उन्हें पंजाब के पठान कोट इस्तित आर्मी अस्पिताल रिफर कर दिया गया हमले को अंजाम देने वाले आतंग वाजों की तलास के लिए सुरक्षाबलों ने पूरे छेतर में शर्च ओपरेशन सुरू कर दिया है बाकी दोस्तों मैं भगवान से यही दूआ करता हूँ कि बीर जवानों की आत्मा को भगवान अपने स्री चरणों में इस्तान दे और इस दुख की घड़ी में उनके परिजनों को दुख सहन करने की छमता दे